हिंदू यूवा मंच के कारेकरताओं पर दहशत गर्दी का आरोप लगाते हुए तामरकार समाथ के लोगों ने दुरुक कोतवाली थाने में दर्सराई शिकायत, साथ ही दहशत गर्दी पर अंकुष लगाने, पुलिस विभाग से गुहार लगाई दुरुक के तमेर पारा में बीती रात मामूली विवात पर हिंदू यूवा मंच के कारेकरताओं दवारा अनुपम तामरकार के घर पर गुश कर महिलाओं के साथ अभधर विभार करने, वगाली गलाउच करने को लेकर गुश्सायत तामरकार समाज के लोगों ने दुरुक का घिरा और रहिवार को कर दिया और हिंदू यूवा मंज के कार्यकरताओं की द्वारा घर में घुसकर दैशत करती फैलाने पर कठोर कारवाई किये जाने की मांग कर डाली इस मौके पर पिरिद अनुपम तामरकार ने घटना की जानकारी देते हुए बताया कि मामूली कहा स सुनी पर हिंदू यूवा मंज के 150 से 200 कारेकरता हाथों में डंडे लेकर उसके घर पहुंचे जहां उन्होंने अनुपम तामरकार की अनुपस्थिती में उनके परिवार की महिलाओं से अभधर व्यभार किया तामरकार समाज की लोगों ने कहा कि हम स्वयम हिंदू होने के बात भी हिंदू प्रतार्णा का शिकार हो रहे हैं उन्होंने ये भी कहा कि ऐसे दहशत गर्दी फैलाने वाले संगधनों को प्रतिबंधित किया जाना चाहिए हिंदूई माबहन को आपको सेश नहीं रख पार हो तो काहें का हिंदूई को मैं विनित तामरकार तमेर पारा निमासी कल मेरा छोटा भाई मार्केट से कासी रम चौंग से वो तमेर पारा आ रहता तब इमनों चंद ले रहे थे मान उटल चौंग के पार तो काभी संख्या सकते हैंदू आो ारा था तो जाने का की अगएं तो नहीं जानता हां हम लोग को से बास फिर उसके गाड़ी की चावी और मोबाइल चीन लिए फिर उसके बाद मेरे घटना में पता चला लुचकी पारस एक लड़का फोन किया भी ऐसी सी बात है तो हम लोग वहां गये वहां से वाद वी बाद हुआ उसके बाद इन्होंने गोविंड राज नैडू आया बोले कि मेटर खतम करते हैं यह बोलके निकल गये उसके बाद इन्होंने रात में रात में 10 बजे हम लोग सब बोले कि हम लोग मूवी जा रहे उसके बाद रात के 10 बजे दंडा वंडल लेके पूरा कम से कम 2.500 लड़के लेके इन लोग आये और घर में वहन और मातर आनी थी उनसे पत्थराओ किये और घर में पत्थर बेके और गाली गलोच किये और उनको बोले कि कहां है निए उनको बहाद निकालो और जान से उसको मारेंगे यह बोलके हिंदू अमन जिंदाबाद और जैसी राम के नारे लगा के उन्होंने चौक से वापस गया और हम लोग इसलिए से थाने आये हैं कि हमको उनके ओपर करवाई चाहिए और उनकी गिलबतारी चाहिए जो इस टेप से अभत्र वहवार कर रहे हैं कि हमारे मतलब हम हिंदू और के ही हम हिंदू से डरे और हमारी मातारानी इतना ज्यादा सहम गई थी कि उन्हों उन तो फोन में बात नहीं कर पारी थी तरह को तमेर पारा में जिसकी चांच की जा रहे हैं हिंदू यमन संगठं के कारेकरताओं के द्वारा हमारे समाज के हमारे एक भाई के घर में जिस वक्त उस परिवार में कोई पूरुश्व्यक्ति नहीं थी किवर्द दो मैला थी कि तो क्या लाव हमें हमें से कोई मुसल्मान है या हम मेंसे कोई ऑसाइय है क्या आप हिंदू संगठं का नाम लें हिंदू के घर मे ही पत्थडाव करेंगे ये यह कहाँ ता मैं पर भीच में नहीं लाना चाहिए हम भीदू परिवार से हैं सारे लोग हिंदू परिवार से हैं आप जब हिंदू संगठन का नाम ले रहा है तो आप किसी भी हिंदू परिवार में जाके आप हिंदू यूमच अपना हिंदू यूमच का नाम लेकि ये लोग बेनरतने जो काम करें आर तक कभी भी धर्मांतर के मुद्दे में सड़क उतना है क्या नहीं उतना है बारहाद सैकडों की संख्या में पहुचे हिंदू यूवा संगठन की लोगों ने देर तक कि तांडों मचाया और कारवाई की मांग कर डाली क्रेंडी सीन न्यूस के लिए दुर्ग से नसीम फारूक की रिपोर